मैं उपस्तित सभी सम्माननी नागरिक बंदों इस रेल कोच फैक्टरी को चलाने वाले सभी संचालक सातियों विवेकानंद, विचार मंच और उसको आगे बढ़ाने वाले मेरे सभी सहीयोगियों मैं आप सबका बहुत आभारी हूँ कि आप में शहीद आजम भगत सिंग के बलिदान दिवस की पूर्व संद्या पर इस कारिक्रम का आयोजन किया और मुझे आप से कुछ संबाद करने का विचार प्रस्तुत करने का मौका मिला मैं सबसे पहले धन्यवाद करता हूँ आभार व्यक्त करता हूँ विवेकानन विचार मंच का जिनों ने ये सबायोजन किया आपका विशेश आभार व्यक्त करता हूँ कि आपने अपने घर में से आज का कुछ समय निकाला और यहां आप सब उपस्तित हुए और मेरे सहयोगी श्रीयगदत जी, शुरेश भाई, राकेश जी ये सब जो पिछले कई दिनों से मेरे साथ है उनका भी आभारी हूँ कि उन सब के सहयोग से मैं आपके साथ आपके सम्मुख पहुँच सका भारत देश ने 6,32,000 करंतिकारी हैं जो शहीद होए 6,32,000 करंतिवीर थे जिनोंने इस देश की आजादी के लिए शहादत दी भगत सिंग उनके सरवच शिखर पर हैं ऐसा पूरा देश मानता है शहीद आजम का खिताथ भगत सिंग को मिला ऐसा पूरे देश की तरफ से उनकी ये भावना है कल 20 मार्च को पूरा भारत देश उनकी शहादत का इस्मरण करेगा उनको शर्दान जली देगा भगत सिंग जी की शहादत के बारे में आप सब बहुत कुछ जानते हैं चोटी सी एक जानकारी जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं क्योंकि श्रीव रज्मोहन जी ने जो जानकारियां दी उसके साथ वो कॉम्प्लिमेंटरी है उन जानकारी को और आगे बढ़ाने वाली है अंग्रेजों की सरकार ने कियो एक दिन पहले फासी क्यों दी उसकी कहानि अगर आप सब जाने तो बहुत अच्छा होगा अंग्रेजों की सरकार ने सर्दार भगत सिंग्ग को एक दिन पहले क्यों फासी के फंदे पर लटका दिया बिना किसी को बताए बिना किसी को जानकारी दिये हुए क्यों अंग्रेजों की सरकार ने अपने ही कानून और नियम का उलंगन किया बगत सिंग जी को फांसी देने में नियम और कानून का उलंगन क्या था आप जानते हैं कि अंग्रेजों की सरकार दुनिया के जिन भी देशों में चली और वहाँ पर उन्होंने फासी देने के लिए जो नियम काईदे कानून बनाए उन में से एक नियम ये है कि किसी को भी फासी दी जाती है तो सुबह के समय दी जाती है सुबह का समय फासी देने के लिए निश्चित किया हुआ है दुनिया के सभी देशों में इसका पालन होता है आपको थोड़े दिन पहले याद होगा इराक के पूर्व राश्रुपती सद्दाम हुसेन को भी फासी दी गई तो सुबह कहीं समय है सारे दिनिया के सभी देशों में ये नियम लागू है और आज से नहीं लगवक सो सवासो वर्ष से अंग्रेजों के देश में भी यही नियम था कि फासी सुबह दी जाती है और दी जानी चाहिए तो 24 मार्च को सुबह उनको फासी देने का समय था छे बजे के आसपास लेकिन 23 मार्च की रात को ही फासी हो गई बिना किसी को बताए कारण इसके पीछे जानना चाहिए मैंने भारत देश के जो शहीद है बगत सिंग, उधम सिंग, चंदरशेकर, सुबह शंद्रभोस, आशपाकुल्ला, तांतिया टोपे जहासी ग्रानी लक्ष्मवाई, नाना फड़नवीस ऐसे 6,32,000 के बारे में कुछ दस्तावेज इकट्टे किये हैं और वो दस्तावेज भारत में नहीं मिले, लंदन से मिले, House of Commons की लाइबरी अंग्रेजों की संसद में से तो भगत सिंग जी के बारे में जो दस्तावेज मिला वो ये बताता है कि अंग्रेजों की सरकार बहुत घवराई हुई थी भगत सिंग जी को फासी बोने से अंग्रेजों की सरकार बहुत घवराई हुई थी मेरा माताओं वहनों से नविदन है कि ये दो बच्चे हैं इनको या तो अपने पास बिठा लें भगत सिंग जी को फासी देने से अंग्रेजों की सरकार बहुत धवराई हुई थी वो दस्तावेज ये बताते हैं अंग्रेजों की संसद में विशेश अधिवेशन बुलाया गया और उस पर चर्चा हुई चर्चा दो इस तर पर थी एक तो ये था कि क्या भगत सिंग की फासी को माफी दी जा सकती है अंग्रेजों की संसद के अंदर कुछ संसद थे जो ये बात कह रहे थे उनका कहना क्या था उनका कहना ये था कि अगर भगत सिंग जी को फासी हो गई तो भारत में बगावत हो जाएगी और हिंदुस्तान में एक महीं ऐसे हजारों भगत सिंग आ जाएंगे अंग्रेजों की सरकार को उन सब को दबाना बहुत मुश्किल हो जाएगा हम हिंदुस्तान में राज नहीं कर पाएंगे हो सकता है कि हमको एक-दो महिने के अंदर ही भारत छोड़ना पड़ जाए ऐसा उनको लगता था कारण उसका क्या था अंग्रेजों की सरकार के लिए जासूसी करने वाली एक संस्था जो उन्होंने भारत में बनाई थी जो आज भी चलती है जिसको आप बोलते हैं LIU Local Intelligence Unit ये अंग्रेजों की बनाई गई संस्था है तो LIU की रिपोर्ट जा रही थी यहां से नियमित रूप से आप जानते हैं कि फासी की सजा देने का फैसला तो हो गया था लगबग 2,5 साल पहले और उन 2,5 सालों में लगातार यहां से रिपोर्ट जा रही थी LIU की और वो रिपोर्ट ये कह रही थी कि अगर भगत सिंग जी को फासी होती है तो सारे भारत में एक साथ बगावत होगी और अंग्रेजों को मुश्किल हो जाएगा राच चलाना तो अंग्रेजों की संसत में इस बात का बहुत डर था उसी समय सहियोग से 1931 में महात्मा गांदी लंदन गए हुए थे अंग्रेजों की सरकार से बारता करने के लिए अंग्रेजों का उस समय का जो सबसे बड़ा मेता था व्यक्टी था लीडर था वो इर्विन था इर्विन के साथ गांदी जी की बात जब चल रही थी तो इर्विन ने गांधी जी को कहा कि आप अगर चाहें तो हम भगत सिंग की सजा को माफ कर सकते हैं गांधी जी ने कहा बिना शर्थ तो उन्हों ने कहा नहीं बिना शर्थ तो नहीं शर्थ है उसकी शर्थ क्या है तो गांदी जी के सामने इर्विन ने कहा कि देखिए हमारी एक ही शर्थ है कि आप बगत सिंग जी को निवेदन करें अपील करें कि वो एक माफी नामा लिखें Sorry, I am very sorry मैंने अंग्रेजों के इस खिलाफ बगावत की है मुझे इसका बहुत अफसोस है, दुख है मैं आगे ऐसा कभी नहीं करूँगा इस तरह का एक माफी नामा लिखें और भगत सिंग जी के हस्ताक्षर उस पर हो और मेरे सामने आप उसे प्रस्तुत करें ये इर्विन कहरा है गांदी जी से तो मैं अपनी संसत को कहूँगा कि वो एक स्वर से भगत सिंग की सजा को माफ करें गांदी जी ने कहा कि मैं ऐसी कोई भी शर्त मान नहीं सकता जिसके बारे में भगत सिंग जी का कंसेंट मेरे पास ना हो तो इर्विन ने कहा कि आप भगत सिंग जी का consent ले लीजे समय आपके पास है एक साल का वक्त है तो गांदी जी ने कहा कि मैं अभी तुरंट थोड़ी दो-चार दिन की आपसे महलत चाहता हूँ मैं एक टेलीग्राम करूँगा मेरे एक मित्र को टेलीग्राम करूँगा वो लाहर सेंट्फल जेल में भगत सिंग जी को मिलेगा और आपने जो कहा है मैं भगत सिंग जी तक पहुचाने की कोशिश करूँगा अगर बात बनती है तो हम इस पर आगे जाएंगे गांदी जी ने एक टेलीग्राम किया भारत देश के एक अच्छे व्यक्ति महतुपूर व्यक्ति उनका नाम था तेज बहादर सप्रू अलहबाद हाई कोट में बहुत उचे वकील माने जाते थे कश्मीरी थे गांदी जी का टेलीग्राम सप्रू जी के पास आया और कहा कि तुरंत जाओ लाहर जेल में बगत सिंग्जी को मिलकर आओ और पूछो कि इर्विन ऐसा कहता है कि आप एक माफी नामा लिखकर दो तो आपकी सजा फासी की माफ की जा सकती है सब्रू जी जब पहुँचे बगत सिंग्जी को मिलने के लिए और ये जानकरी उन्होंने जब बगत सिंग्जी के सामने दी तो उन्होंने कहा कि मुझे कोई भी शर्त अंग्रेजों की मنجूर नहीं है मैं नहीं मानता कि मैंने कोई गलत काम किया है इसलिए माफी नामा लिखने का कोई प्रश्न नहीं है सब्रू जी ने एक दूसरे तरह से उनको समझाया कि भगत सिंग जी अगर आपकी फासी रुख जाएगी आप जेल से छूट जाओगे तो आपके जैसे कितने करांतिवीरों को आप ट्रेनिंग दे सकते हो तैयार कर सकते हो भारत की आजादी जल्दी आएगी तो भगत सिंग जी उनकी बात को काटते होए कहा कि नहीं उल्टा होगा अगर मैं छूट गया मेरी फासी की सजा माफ हो गई मैंने ये माफी नामा लिख कर दे दिया तो भारत में अंग्रेजों के खिलाफ बगावत का ये जो अभ्यान शुरू हुआ है ये पूरा अभ्यान ही ठंडा पड़ जाएगा दूसरा कोई भगत सिंग इसमें से निकल कर नहीं आएगा सब्पुरू ने कहा क्यों तो भगत सिंग ने कहा कि हिंदुस्तानियों की एक खासियत है भारत मासियों की एक खासियत है कि वो मरने से नहीं डरते हैं कोई हिंदुस्तानी को उससे फरक नहीं पड़ता लेकिन रत्यू आने के पहले का जो दर्द होता है वो उनकी तकलीफ बढ़ा देता है मैं भी ऐसा ही एक हिंदुस्तानी हूँ मैं मेरी तकलीफ बढ़ाना नहीं चाहता मैं तै कर चुका हूँ कि मुझे फासी हो जाए कोई फरक नहीं पड़ता सप्रू जी का दूसरी बार तीसरी बार तीन बार आना हुआ लाहर सेंटरल जेल में सिर्फ ये समझाने के लिए उन्होंने देख लिया कि वो तैयार नहीं है और फिर सप्रू जी ने वापस गांदी जी को टेलीग्राम किया कि बापू बगत सिंगी का ये मानना है कि उनको फासी हो जाए वही भारत देश के लिए और उनके अपने संकल्प के लिए अच्छा है आप लिहाजा इर्विन के साथ कोई बात अगर करें तो माफी नामे का शब्द बीच में ना लाएं क्योंकि वो लिखने को तयार नहीं है और हम मेंसे भी कोई नहीं चाहता कि वो माफी नामा लिख कर दें क्योंकि मानते हैं हम उन्होंने कुछ गलत नहीं किया उन्होंने अपने भारत की आजादी के लिए किया है भारत इस समय ठंडा पड़ा हुआ है शम्दु पर ध्यान दीजे सब्पुरू जी का गांदी जी को टेली गाम कह रहे हैं भारत इस समय ठंडा पड़ा हुआ है 1919 में एक ज्वाला उठी थी जब यह वाला बाग हत्या कांड हुआ था उसी समय हम चाहते तो अंग्रेजों को भारत से मार के भगा देते लेकिन हमने उस अंसर का फाइदा नहीं उठाया ऐसी ही ज्वाला 1857 में उठी थी भारत वासियों ने तब भी उसका पूरा लाब नहीं उठाया हम चाहते तो 1857 में अंग्रेजों को मार कर भगा देते फिर हो कहते हैं ऐसी ही एक ज्वाला 1880 में उठी थी हम चाहते तो 1880 में अंग्रेजों को मार भगा देते लेकिन वो भी समय हमने गवाया अब फिर से ज्वाला उठने की तयारी है इसको ठंडा मत होने दीजिए और करपया करके इर्विन के साथ बगत सिंग जी के माफी नामें पर बाचीत बन कर दीजे गांदी जी को टेलीग्राम मिला लंदन में उन्होंने एक मीटिंग बुलाई उस मीटिंग में वो सब करांटीवीर शामिल थे जो लंदन में रहकर भारत की आज़ादी की लड़ाई के लिए काम करते थे उनके सबसे बड़े नेता थे श्याम जी क्रश्न वर्मा आप सबी जानते उन्होंने एक बहुत बड़ा भवन बना के दिया लंदन में जहां पर करांटीवीर जाते थे इकट्यप होते थे ट्रेनिंग चलती थी वैचारिक मंथन होता था सोने ढहरने रहने का इंतजाम होता था उसका नाम उन्होंने बहुत सुंदर रखा था इंडिया हाउस इंडिया हाउस श्याम जी क्रश्न वर्मा ने अपने खुद के कमाई गए पैसे से बनाया था इसी श्याम जी क्रश्न वर्मा के इंडिया हाउस में बगत सिंगी के बारे में आखरी मीटिंग हुई जिसमें वो खुद मौझूद थे और उनके जैसे कई और करांटिकारी मौझूद थे सबसे पूछा गया कि इर्विन का प्रपोजल है क्या करना है तो उन्होंने का कि इर्विन बहुत चालाक आदमी है और अंग्रेजों की सरकार बहुत खतरनाक है बगत सिंग को माफी नामा वो देना चाहते हैं लिखवा कर अपनी सुरक्षा के लिए बारत की आज़ादी के लिए नहीं क्योंकि अंग्रेजों को ढर है कि अगर भगत सिंग को फासी हुई तो बगावत इतनी बड़ी है व्यवस्था उलट जाएगी सेना में बगावत हो सकती है आर्मी में बगावत हो सकती है एर फोर्स में बगावत हो सकती है नेवी में बगावत हो सकती है पुलिस में बगावत हो सकती है क्योंकि आप जानते हैं कि भगत सिंग का मुगदमा जितने दिन इस देश में चला उतना ही उनकी लोग प्रियता बढ़ती चली गई और भगत सिंगी की लोग प्रियता भारत नहीं भारत के बाहर जो रहने वाले भारतवासी थे वहां तक पहुँच गए तो उस लोग प्रियता से अंग्रेज डरते थे इसलिए उन्होंने संसत में एक विशेश बैठक बुलाई और उसमें उन्होंने फैसला किया कि अगर भगत सिंगी को फासी हुई तो उनके जो परिवार के लोग हैं उनके जो मित्र हैं, रिश्टेदार हैं वो उनका शरीर मांगेंगे मृत शरीर मांगेंगे और उस मृत शरीर को जुलूस की तरह से वो एक प्रोसेशन के रूप में निकालेंगे सम्मान सहित उनका अंतिम संसकार करेंगे और ऐसी भावना भढ़केगी अंग्रेजों के खिलाफ कि शायद पंजाब से हमें भागना पड़ जाए हो सकता है कि एक बहुत बड़ा भारत हमें खाली करना पड़ जाए तो अंग्रेजों की संसद में जब ये सब तरफ से बहस हो गई अलाईू की रिपोर्ट भी आ गई और अलाईू की आकरी रिपोर्ट थी कि अगर भगत सिंग्जी को फासी होती है और उनका अंतिम संसकार सम्मान के साथ नाग्रिकों को करने का मौका मिलता है, समय मिलता है तो यह तय है कि पूरा पंजाब जलेगा और अंग्रेज सरकार बचा नहीं पाएगी अपने आपको क्योंकि अंग्रेज सरकार के नीचे काम करने वाले जो हिंदुस्तानी है उन्होंने संकल प्ले रखा है कि वो बगावत शुरू करेंगे एक L.I.U. आफीसर में तो यहां तक लिख दिया कि 1857 में भारतवासियों से एक गलती हो गई थी वो हमारे लिए बड़ी अच्छी हुई और भारतवासियों को भारी पड़ी वो गलती क्या थी? अति उच्छाही क्रांतिकारियों के कारण उस तारीक से लगवग 10-11 दिन पहले ही बगावत शुरू हो गई तैब हुआ था एक दिन वो था 10 मई 1857 लेकिन कहीं पर 30 अप्रेल कहीं पर 1 मई, कहीं पर 2 मई इस तरह से अलग-अलग बगावतें शुरू हो गई बेरकपुर की चावनी में अलग तारीक को कलकता में अलग को मेरट में अलग, दिल्ली में अलग तो ये जो अलग-अलग शुरू हुआ इससे अंग्रेजों ने आर्मी की ताकत से उसको दबा लिया जो एक साथ दस मई को शुरू होता तो अंग्रेजों की ताकत नहीं थी कि वो उसको दबा पाते तो एलाईू के एक आफिसर में लिखा ब्रिटिश पार्लिमेंट को कि जो गलती हो गई हिंदुस्तान के लोगों से दस मई 1857 को वो गलती अब वो ठीक करना चाहते हैं बगत सिंग की फांसी का दिन तै किया हुआ है उसी दिन सारे देश में एक साथ बगावत होगी अंग्रेजों के खिलाफ तो आप कुछ ऐसा करिए कि ये बगावत ना होने पाए तब अंग्रेजों की पार्लेमेंट में प्रस्ताव पारित करके भारत में अंग्रेजों के अधिकारियों को बोल दिया गया कि किसी भी तरीके से पता न चले लोगों को ऐसे करके फांसी दे दीजए तो यहां जेल के अधिकारियों ने लाहोर के सुपरिंटेंडेंट से कहा कि इसका एक ही विकल्ब है कि हम एक बिन पहले रात में ही वगत सिंग को फासी पर लटका रहे फिर सुपरिंटेंडेंडेंट में पूछा फिर तो फिर उसने कहा कि फासी पर लटकाने के दो-ती मिनट में मृत्यू हो जाएगी हम उनके शब को लेके जाएगे और जेल के बाहर कहीं भी कोई इस्तान पर आग लगा के जला देंगे रात भर में शब जल जाएगा सुबह तक लोग जब आएगे फासी की इस समय पर तब तक उनको राख मिलेगी इस चाला की और कुटलता के साथ 23 मारज की रात को उनको फासी पर लटका दिया और जैसे ही फासी पर लटका आया तो मृत्यू होने के बाद उनके शब को एक ट्रक में रखकर जेल से बाहर निकाला और उस ट्रक को चलाने वाला जो ड्राइवर था उसको बताया नहीं गया कि इसमें क्या जा रहा है उसको ये कहा गया कि तुमको ये ट्रक लेके जाना है पीछे ट्रक में कुछ लोग बैठे है उनसे बात नहीं करनी है वो कुछ काम करेंगे आपको उनके साथ कुछ सहयोग करना है संबाद नहीं करना है ट्रक के ड्राइवर को शक हो गया कि ऐसा क्या है कि मैं बात नहीं कर सकता वो ट्रक का ड्राइवर अक्सर जेल के लिए सबजियां लेके आता था अक्सर जेल के लिए सामान लेके आता था उसके मनने शक तरदा हो गया और उसने किसी तरह से ये जानने की कोशिश की कि आखिर मामला क्या है जब उसने ट्रक को दोडाना शुरू किया चलाना शुरू किया तो एक जगे बहाने से उसने रोका कि कुछ इसमें टेकनीकल प्राबलम हुई है मुझे ज़रा ठीक करने में समय लगेगा वो ट्रक से उतरा घूम कर पीछे गया और उसने ये जानने की कोशिश की कि ये माजरा क्या है तो उसको समझ में आ गया कि कोई मृत शरीर है जिसको मैं ट्रक में रखके ले जा रहा हूँ तो पीछे बैठे हुए सिपाहियों से उसने पूछा कि ये क्या है कपड़े में लिप्टा हुआ तो उनने का तुमको क्या लेना देना नहीं मुझे जानकरी दे दो तुम भी भारतवासी हो मैं भी भारतवासी हूँ हमारी तकलीफ ये है कि पेट के लिए नौकरी करनी पड़ दे ये अंग्रेजों की तो बता दो ये क्या है तब उनमें से एक व्यक्ति फूटा और उसने कहा कि ये भारत के सरदार भगत सिंग का शव है तो वो ट्रक वाला परिशान हो गया उचल गया ये कैसे है कल फासी होने दी तो नौकर नहीं अंग्रेज सुपरिंटेंडेंट में रात को इफासी दे दी है अब क्या करना है तो अब हमें आदेश है सिपाही और ट्रक ड्राइवर को कि कहीं पर लकणियां मिल जाए तो किसी पानी के किनारे नदी के किनारे इसको जला देना है फिर उस ड्राइवर के समझ में सारा खेल आ गया उसने कहा ठीक है मैं ऐसा कोई इस्थान चुनने की कोशिश करूँगा जहां पर हम ये सब कर सके इतनी देर मैं उसने योजना बना ली लाहोर से ट्रक को भगाता हुआ वो लाया और कहां पर हुसेनी वाला पहुचा हुसेनी वाला आप सब जानते है अमरसर के नजदीक है बारत-पाकिस्तान बॉर्डर पे है हुसेनी वाला में जब वो पहुचा तो लकडिया एकठी करनी है इस बहाने से आस पास के गाओं के लोगों को जाके उसने बोलना शुरू किया कि ऐसा ऐसा हुआ है तब लोग वहां से दोड़े और लोगों को दोड़ाते दोड़ाते वो लेके आया वहां तक तो वो अंदर बैठे हुए सिपाही छोड़ कर भागे और बगत सिंग जी के शरीर को सम्मान के साथ हुसेनी वाला में अंतिम संसकार करने का उस ट्रक डाइवर ने बहुत बड़ा पराक्रम किया अंग्रेजों की सरकार ने भगत सिंग को एक दिल पहले पासी सिर्फ इस लिए दी कि उनको डर था कि बगावत हो जाएगी और हम यहां रह नहीं पाएंगे इस छोटी सी घटना का गंबीर विशलेशन अगर हम करें अंग्रेजों की पूरी की पूरी सरकार अकेले सरदार भगत सिंग से इतनी घवराई होई थी कि फासी हो जाए तो बगावत हो सकती है घवराहट इतनी अधित्ती अंग्रेजों में एक भगत सिंग के कारण और संसद में जब जब भगत सिंग के बारे में चर्चा हुई तो अंग्रेज अधिकारी जिनोंने भगत सिंग को नस्दीक से देखा वो कहते थे कि वो आदमी है मरने से नहीं डरता है और ऐसे हिंदुस्तान में लाखों करांतिकारी हैं जो मरने से नहीं डरते हैं हिंदुस्तानियों को मरने का डर दिखा कर गुलाम बनाना बहुत मुश्किल है कोई और रास्ते हमको तलाशने पड़ेंगे तो अंग्रेजों की संसद की ये बहस और भगत सिंग जी का अंतिम संसकार जो ट्रक ड्राइवर के द्वारा किया गया हुसेनी वाला आज भी भगत सिंग जी की समाधी है आप कभी भी जाएं वहां जरूर मत्था टेक कराएं अंग्रेजों की सरकार में सरदार भगत सिंग जी को फांसी दी राजगुरू और सुखदेव को फांसी दी खुदीराम बोस को फांसी दी चंदरशेकर आजाद को अपनी ही गोली से मारने पर या मरने पर मजबूर किया आखिर अंग्रेजों की सरकार को इन करांतिकारियों से तकलीफ है क्या थी एक ही तकलीफ थी कि हिंदुस्तानी करांतिकारियों ने संकल्प ले लिया था कि इन अंग्रेजों को इस देश में हम रहने नहीं देंगे इन्हों ने भारत को लूटा है इस देश को बरबाद किया है हम इसको रहने नहीं देंगे और अंग्रेजों की सरकार में आखरी किल ठुकी तब, ताबूत में आखरी किल ठुकी तब, जब 1905 में एक अंग्रेज पागल अधिकारी, जिसका नाम था करजन, उसने मुर्खतापूर एक फैसला किया, बंगाल भारत का एक बहुत बड़ा राज्जी था, उसको दो हिस्सों में बाट दिया, हिंदू और मुसल्मान के आधार पर, पहली बार इस देश में अंग्रेजों ने जाती और संप्रदाए के आधार पर बटवारा किया, बंगाल के दो हिस्से कर दिये, बंगाल उस समय भारत का सबसे बड़ा राज्जी था, आज पूरा का पूरा आसाम, बंगाल, बेहार, उडीसा, उस यह बंगाल का बटवारा हुआ हिंदू-मसल्मान के आधार पर, पूरे देश में इसके खिलाफ आग लगी, और इस आग को सबसे तेज फैलाने वाले जो व्यक्ती थे, वो थे लाला लाजपतराई, उत्तर भारत में, पूरवी भारत में इस आग को सबसे तेज फैलाने व बारत के लालादा एउत्तर भारत के विपिन चंद्रपाल पूर्भी भारत के लोक्माट इतलक पश्च atención और दक्षण भारत के इन तीनों नेपाओं ने मीटिंग की और उस मीटिनग में पुले नाम का इस्थान उन्होंने तए किया और उसमें उन्हों फैसला कर लिया कि ये अंग्रेजों की सरकार अब इतनी ज़ादा आगे बढ़ चुकी है कि हमारे राज्यों को हिंदू और मुसल्मान के आधार पर बाट रही है इन तीनों नेताओं का एक मत था कि आज इन्होंने बंगाल को बाटा है हिंदू और मुसल्मान के आधार पर कलिये दक्षन भारत का जो प्रांत है जिसको मद्रास प्रेसिडेंसी कहा जाता था उस जमाले में मद्रास प्रेसिडेंसी को बाट देंगे फिर कोई दिन नौर्थ वेस्ट फ्रेंटियर को बाटेंगे फिर कोई दिन सेंट्रल प्रॉविंस को बांटेंगे इन तीनों नेताओं की दूर दर्शिता आप देखिए 1905 में ये तीनों कह रहे हैं कि फिर किसी दिन भारत को ही बांट देंगे इसलिए पूरी ताकत लगा कर अंग्रेजों का विरोध होना चाहिए तो लाला लाजपतराई ने उत्तर भारत में कमान समाली विपिन चंदरपाल ने पूरवी भारत में कमान समाली और पश्यम और दक्षन भारत में लोकमान तिलक में कमान समाली और पूरे देश में अंग्रेजों की खिलाफ एक माहूल खड़ा किया और उस माहौल का सबसे बड़ा प्रतीक चिन्न था, जहां जहां ये नेता जाते थे, अंग्रेजी सामानों की होली जलाते थे, अंग्रेजी कपड़ों को जलवाते थे, और उनका सबको एक ही निवेदन था, कि अंग्रेज भारत को बाट रहे हैं, लूट रहे हैं, शोशां क तो इनका कोई माल मत खरीदो, इनको किसी भी तरह का सहिकार मत करो, तो भारत में एक जबर जस्त आंदोलन खड़ा हो गया, और उस आंदोलन का नाम स्वदेशी आंदोलन था, इस स्वदेशी आंदोलन की आग 1905 से लगना शुरू हुई, धीरे धीरे इसमें करांतिकारियों एक अठा होना शुरू हुआ, आप सोचो, तीन बड़े नेताओं ने फैसला लिया कि हमें ये अंदोलन पूरे भारत में फैलाना है, 1905 में, और 1911 तक आते आते, इन तीन नेताओं के पास, एक करोड़ चौबीस लाख कारिकरताओं की फौज थी, मात रख छे साल में, आप नेताओं बड़ी-बड़ी सभाएं करते थे, तो बोलने के लिए उनके पास माइक नहीं था, 1905 के हमारे भारत के नेताओं गाओं गाओं जाते थे, तो जाने के लिए एक ही साधन था, बैल गाड़ी, या तो पैदल, तो बैल गाड़ियों पर पैदल चलकर, या यही उनके प्रवास का तरीका होता था, माइक होता नहीं था, सेकड़ों लोगों की सभाएं में संबोलन करना पड़ता था, सवेरे से शाम तर, लोगमाने तिलक की परसनल डाइरी में ने पढ़ी तो पता चला, एक-एक दिन में आठाट दत्त सभाएं करनी पड़ती, एक एक सभा में एक-एक घंटे डेटल घंटे बोलना पड़ता था, और इन तीनों नेताओं ने बिना था के गाओं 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 ये काम शुरू किया, छे साल की इनकी महनत का परिणाम निकला, कि पूरे भारत में स्वदेशी आंदोलन में एक करोड़ 24 लाग कारिकर अगरता इकटे हो गए, फिर इन्हों ने तै किया कि आप कारिकरताओं की संख्या बहुत है, तो अब अंग्रेजी सरकार को जुकाया जाए, और इनके सामने कोई ताकत का प्रदर्शन किया जाए, तो अंग्रेजी सरकार के अधिकारी करजन को इन्हों ने नोटिस दिया, तीनों ने सहयुक्त रूप से, और उस नोटिस में लिखा, कि या तो आप बंगाल का बटवारा वापस करो, और नहीं तो हम आपके खिलाफ सहयोग, सत्याग रहे, और बगावत करेंगे, और आपकी सरकार को चलने नहीं देंगे, करजन ने अपने अधिकारियों को भेजा बात करने के लिए, तो इन तीनों नेताओं ने अधिकारियों को कहा कि हमारे पास एक सबसे बड़ी ताकत है, कि एक करोड़ चौवीस लाग कारे करता है, ये आपके खिलाफ बगावत करते हुए जेल जाएंगे, अंग्रेजों के पास जेल की कुल संख्या सत्रे हजार है, इस सत्रे हजार जेलों में कुल रह सकने वालों की ताकत अगर गिल लिया जाए तो डेल लाग से जादा नहीं रह सकते, हम एक करोड़ चौवीस लाग जेल जाएंगे, आप रखेंगे कहा हों, जेले तूट जाएंगे आपकी, तो अधिकारी बखला गए, वो बापस करजन के पास गए, और करजन को समझाया कि एक करोड़ चौवीस लाग हैं, इनके पास कारिकर था, इन्होंने अभियान में कॉल दे दिया, ये सब जेल जाएंगे, जेले छोटी पड़ जाएंगी, दीवारे डूट जाएंगी, सरकार अस्वेस्थ हो जाएगी, सारी व्यवस्थ टूट जाएगी, क्या करना? तो करजन ने तुरंट तेलिग्राम किया, बिर्टिश पार्लिमिंट को, बिर्टिश पार्लिमिंट से वापस टेलिग्राम आया, कि जो तीनों लेता कह रहे हैं, उनकी बात मान लो, और सरेंडर कर लो, तब करजन ने तीनों को सम्मान पूरव जोंकि योजना ये थी कि हिंदू और मुसल्मानों को आपस से अलग कर दो क्योंकि आजादी की लड़ाई में दोनों साथ लड़ रहे थे इनको अलग कर दो तो उन्होंने एक बंगाल बना दिया पूरवी बंगाल जिसको आज का आप बंगलादेश कहते हैं ये बंगाल के बटवारे के आधार पर वो चाहते थे कि देश में कमजोरी आ जाए और संप्रदाय के आधार पर आग फैल जाए माने भारत का बटवारा करने का बीच 1905 में करजन ने डाला 1911 में करजन को अपना ही कदम पीछे खीचना पड़ा कानून वापस लेना पड़ा कानून जैसे ही वापस आया पूरे भारत में खुशी की लहर दोड़ गई और भारतवासियों में एक आत्म विश्वास आया कि हम अंग्रेज सरकार को जुका सकते हैं और उसको सरेंडर करा सकते हैं बनिस्वत की हम एक रहें तो उसी दिन से अंग्रेज सरकार रात दिन योजना बनाती रही कि कैसे भारतवासियों को तोड़ा जाए और कैसे भारतवासियों को फिर से अलग किया जाए और उसी तोड़ने और अलग करने का नतीज़ा ये था कि अंग्रेजों की सरकार ने भारत के अंदर एक ऐसा आदमी खोजा जो उनके इस काम को आसान करे और उस आदमी का नाम था मोहमध अली जिन्णा महमध अली जिन्णा लंदन में पढ़ रहा था उस समय कॉलेज उनका था हैरिस कॉलेज वहाँ पर वो पढ़ाई करता था पढ़ाई करते समय उनकी नजर पड़ी अंग्रेजों ने ताय कर लिया कि इस आदमी को हम भारत में मुस्लिम लीडर के रूप में प्रमोट करेंगे और इसकी मदब से अपनी नीतियों को भारत में लागू कराएंगे मुहमद अली जिन्ना को हमेशा अपने कंट्रोल में रखने के लिए अंग्रेजों ने उसके पीछे एक बहुत बड़ी चाल खेली आप जानते हैं कि अंग्रेजों की कौम दुनिया में सबसे निकरश्ट है कभी भी कानूनी काम करना हो उससे भी कई बुना नीचे गिरकर गैर कानूनी काम भी वो कर सकते हैं किसी राजा के साथ भारत में उन्होंने संधी की अगले ही दिन उस संधी से पलट सकते हैं तो जिन्ना को प्रमोट करने का तै किया और उसके पीछे अपना एक पिल्लू छोड़ दिया या एक एजेंट लगा दिया उस एजेंट का नाम था एडविना उस एजेंट का नाम था एडविना बाद में यही एडविना माउंट वेटन की पत्नी बनाई गई और उसको भारत में उन्होंने बेजा था बीच का किस्सा ये है कि लगा दिया जिन्ना के पीछे एडविना को एडविना भी उसी कॉलेज की विद्यारती थी लौ में पढ़ती थी जिसमें जिन्ना पढ़ता था और कुछ सहियोग ऐसा हुआ या दुर्योग ऐसा हुआ कि जहान उन्होंने लगा दिया जिन्ना के पीछे एडविना को और जिन्ना को पता नहीं वहीं उसी समय नहरू जी भी पढ़ाई किया करते थे हैरिस कॉलेज में पंडि जभारलाल नहरू जो हैरिस कॉलेज में पढ़ा करते थे जिन्ना के साथ कभी कभी चाए कॉफी पिया करते थे धीरे धीरे इस एडविना ने नहरू और जिन्ना दोनों को शराप पीना शिखाया और दोनों को धीरे धीरे आगे बढ़ाया अंग्रेजों की पॉलिसी थी कि दोनों को पेमपरिंग करते रहना है दोनों को थप थप आते रहना है थोड़े दिन के बाद जब इनकी पढ़ाई पूरी हुई है वापस आए तो एडविना इनके साथ लग चुकी थी शादी तो उसकी बाद में हुई है पहले वो लग चुकी थी एडविना को ब्रिटिश पार्लिमेंट ने एक special officer बना के एक बहुत बड़ी post दे कर secret agency के जैसे एक post बना कर हिंदुस्तान में लगा दिया और उसको कहा गया कि एक ही काम करना है जिन्ना को promote करते हुए पेंपरिंग करते हुए मुसलमानों का नेता गोशित करवाना है जिन्ना भारत आगया पढ़ाई पूरी करके फिर उसके बाद अंग्रेजी अखवार जो यहाँ छपा करते थे हिंदुस्तान में उन अंग्रेजी अखवारों में जिन्ना के बड़े बड़े बयान एक छोटी सी बात कहे तो उसको बड़ा करके छापना फोटो के साथ छापना यह सब कहानी उन्होंने शुरू की जिन्ना को लगा कि वो बहुत बड़ा लीडर है वो दिल्ली में एक छोटा सा स्टेटमेंट करता था अंग्रेजों का अखवार जिसको आप टाइमस ओफ इंडिया कहते हैं यह अंग्रेजों का अखवार हुआ करता था इसमें फ्रंट पेज पे छपता था जिन्ना वो लगता था रहे बहुत बड़ा लीडर हो गया हो वास्तम में उसकी बात कोई सुनता और सबस्ता नहीं था भारत में मुसल्मानों के दो वर्ग हैं एक वर्ग शिया है दूसरा सुन्मी है दोनों ही जिन्ना को नेता नहीं मानते थे शियाओं को पूछो के जिन्ना नेता बन गया तो शियाओं और सुन्मी कहते थे यह तो कन्वर्टेट है हमारा लीडर नहीं है फिर उनसे दूसरी बात पूछो तो वो कहते थे ये तो सुर का मास खाता है हमारे आतो वर्जित है फिर उसको पूछो तीसरी बात तो ये तो शराब पीता है हम मुसल्मान तो शराब नहीं पीते और सबसे बड़ा अब्जेक्शन था जिन्ना का परिवार ब्याज पर पैसे दिया करता था ये उनका मुख्य बिस्निस था आप जानते हैं कि मुसलमान व्याज पर पैसा लेना देना पसंद नहीं करते हैं तो वो कहते थे ये मुसलमान कहां से है तो हिंदुस्तान का शिया और सुन्नी समाज जिन्ना को लीडर कभी मानता नहीं था लेकिन अंग्रेज जबर जस्ती उसको मुसलमानों का नेता है ऐसा करके पैंपरिंग किया करते थे दीरे दीरे उसकी बारगेनिंग पॉवर उन्होंने बढ़ाना शुरू किया और कॉंग्रेस में उसको पहले भर्ती करा दिया कॉंग्रेस के अंदर आके उसने ये कहना शुरू किया कि एक ना एक दिन भारत आजाद होगा तो अलग-अलग हमको संब्रदायों के आधार पर मत विभाजन करवाना है तो कॉंग्रेस के कई नेता कहा करते थे कि नहीं ये कोई काम नहीं है ये कोई इशू नहीं है दीरे-दीरे जिन्ना ने देख लिया कि कॉंग्रेस उसकी इस बात से सहमत नहीं है अंग्रेज उसको बरावर इसी के लिए पैंपरिंग करते रहे एक दिन जिन्ना ने कहा कि कॉंग्रेस में मेरा दम घुटता है मुझे ये पारटी छोड़नी है वो अलग आ गया उसी समय अंग्रेजों ने क्या किया कि पुरानी बनाई हुई एक छोटी सी संस्था थी जिसका नाम था मुस्लिम लीग जिसका अंग्रेजों ने कभी रेजिस्ट्रेशन किया था सुसाइटीज अफ रेजिस्ट्रेशन एक्ट के आधार पर 1905-1906 में उस संस्था का जिन्ना को प्रेजिडेंट बना दिया उस संस्था में मेंबर कितने थे पाँच उसमें से एक जिन्ना चार में एक टाइपिस्ट जो संस्था का काम टाइप करता रहता था एक जाडू लगाने वाला ऐसे करके पाँच मेंबर थे छटा कोई मेंबर नहीं था लेकिन ये संस्था का नाम ऐसा फैलाया टाइम्स ओफ इंडिया में पहले दिन जब मुस्लिम लीग का प्रेजिडेंट बना तो जिन्ना का इंटर्विव आया उसमें पूछा गया कि भई आपका उद्देश क्या है तो आज़ादी लेना तो उसके बाद का उद्देश क्या है तो भारत में मुसल्मानों की सब्ता इस्थापित करना तो वो कैसे संभव है हिंदू तो मैजोरिटी में है तो जिन्ना ने कहा कि अगर संभव नहीं हुआ तो भारत का बठवा रखता है इस तरह से वो आद्मी बढ़ता गया अंग्रियज उसको खाद पानी देते गए उसमें बहुत सारा पैसा इंवेस्ट करते गए एक दिन ब्रिटिश पार्लेमेंट में बहस हुई कि हम जिन्ना पर इतना पैसा क्यों खर्च कर रहे हैं आप जानते हैं जिन्ना का खर्चा करोडों रुपय का साल का ब्रिटिश पार्लेमेंट उठाती थी तो ब्रिटिश पार्लिमेंट में एक सांसंद ने सवाल उठा दिया कि जिन्ना के ऊपर इतना पैसा क्यों खर्च कर रहे हैं तो अंग्रेजों का MP नहीं प्राइम मिनिस्टर कहता है क्लेमेंट आरेटली एक दिन पार्लिमेंट में और चर्चिल भी बात में कहता है कि ये हमारा ट्रंप कार्ड है इसमें पैसा हम लगा रहे हैं ताकि जब चाहें तब इसको एंड कैश कर सके और ये बात 1949 में कही विंस्टन चर्चिल 1942 में कही क्लेमेंट आरेटली ने कि ये हमारा ट्रंप कार्ड है और सच में उन्होंने उसको ट्रंप कार्ड की तरह से इस्तिमाल किया 1942 का भारत छोड़ो अंदोलन जब सफल हो गया और अंग्रेजों ने देख लिया कि भारत के क्रांतिकारियों में बहुत बड़ी लहर पैदा हो गई है भारत छोड़ कर जाना ही पड़ेगा और उससे भी ज़्यादा महत्वण बात ये थी कि Second World War में अंग्रेजों की इतनी पिटाई हो चुकी थी कि उनकी पूरी की पूरी कमर तूट गई थी आर्थिक रूप से वो बहुत कमजोर हो गए थे कारखाने उनके बहुत बुरी तरह से बंद हो गए थे क्योंकि एक तो मंदी चल रही थी इंग्लैंड में और उपर से Second World War लड़ना पड़ा सामने जो उनका दुश्मन था हिटलर वो बहुत ताकतवर था इसलिए अंग्रेजों की कमर तूटी हुई थी तो उन्होंने का अब ये दो देशों को हम समाल पाएं ये संभव नहीं है भारत को छोड़ना ही पड़ेगा अगर हम अपने को बचाना चाहते तो उन्होंने 1942 के अंत्में ही तै कर लिया था कि हम भारत को छोड़ देंगे बाद में गोश्रा भी कर दी 45 में की भारत को छोड़ देंगे जैसे ही भारत को छोड़ने की बात आई तो जिन्ना को फिर आगे कर दिया कि अब तुम डिमांड करो जिन्ना ने कहा कि ठीक है, मुझे पाकिस्तान चाहिए पाकिस्तान चाहिए, इस से कम पर कोई समझोता हो सकता है कॉंग्रेस के नेताओं ने जिन्ना से पूछा तो उसने का हाँ हो सकता है, क्या हो सकता है मुझे बारत का प्रधान मंतरी बना दो इस पे समझोता हो सकता है तो कॉंग्रेस के लेताओं ने पूछा कि अगर तुम प्रधान मंत्री बनो तो पाकिस्तान छोड़ दोगे हाँ छोड़ दूगा मुझे प्रधान मंत्री बना दो मैं पाकिस्तान की मांग छोड़ दूगा कॉंग्रेस वर्किंग कमेंटी की मीटिंग होई उसमें ये बात रखी गई कि जिनना बोलता है कि उसको प्रधान मंतरी बनाना है तो नहरू जी ने कहा कि मैं उसको प्रधान मंतरी तो क्या अपने आफिस का चपरासी नहीं बना सकता तो Congress Working Committee के लेताओं ने कहा कि आप उसके साथ इतनी घड़ा क्यों है आप बोलते हैं कि उसको आफिस का चप्रासी नहीं बना सकते वो आदमी कह रहा है कि प्रधान मंतरी बना दो तो मैं पाकिस्तान नहीं मांगूंगा तो हमारे लिए तो ये सौदा अच्छा है कि पाकिस्तान ना बने और वो थोड़े दिन के लिए प्रधान मंतरी हो जाए तो Congress Working Committee में कई मेताओं ने अब्जेक्शन लिया महरू जी के सामने गांदी जी के पास बात पहुँची गांदी जी के पास एक व्यक्ति आया करता था जो जिन्ना का फैमिली डॉक्टर था उसने एक दिन आके गांदी जी को कहा विबापू ये आजमी ज़्यादा दिन जिन्ना नहीं रहेगा मरने वाला है कैसे इसको पीट में भयंकर क्यूवर कुलोसिस हो गया उमर कितनी है गांदी जी ने पूछा तो उसने का मेडिकल साइंस के जितने फैक्ट्स और फिगर है उसका हिसाब जोड़ू तो ये आठ महिने से ज़्यादा जिन्दा नहीं रहेगा गांदी जी ने कॉंग्रेस वर्किंग कमेटी की मीटिंग बुलाई और कहा कि जिन्दा को प्राइम मिनिस्टर बना दो तो फिर प्रशन उठा क्यों तो गांदी जी ने का बचेगा नहीं ज़्यादा इनकी उमर नहीं है मरेगा कम से कम भारत तो बटवाला नहीं होगा और गांदी जी को इसमें इंट्रेस्ट क्या था आप जानते हैं गांदी जी ने एक स्टेटमेंट कर दिया था पब्लिकली कि पाकिस्तान बनेगा तो मेरी लाश पर बनेगा तो गांदी जी ने कहा कि मेरी तो ये कमिटमेंट है कि मैं पाकिस्तान नहीं बनने दूँ तो Congress Working Committee के सामने गांधी जी समझा रहे है कि आठ महीने में मर जाएगा, ट्यूपर कुलोसिस हो गया है, पीट का ट्यूपर कुलोसिस है, बन जाने दो, तो नहरू ने का मैं, तो तुम डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बन जाओ, तो फिर बाकी नेता खड़े हो गए, मैं, मैं में, तो गांधी जी ने का कोई finance मिनिस्टर हो जाओ, कोई कुछ हो जाओ, कोई कुछ हो जाओ, प्राइम मिनिस्टर इसको हो जाने दो, तब नहरू ने फिर कहा गांधी जी से, और वो आप सुनी, और वो record की बात है, कोई साधरन बात नही है, फिर आपको समझ में आएगा कि बारत के बटवारे का जिम्मेदार कौन है, नहरू जी ने कहा कि बापू, अगर जिन्ना प्रधान मंत्री बनेगा, तो मैं कॉंग्रेस को तोड़ दूँगा, और मैं कॉंग्रेस को तोड़ कर, अपना अलग गुट बनाऊंगा, और अंग्रेजों के सामने सत्ता के कार बनाऊंगा, तो नहरू जी का स्टेटमेंट है, रिकॉर्डेड स्टेटमेंट है, गान्दी जी के सेकरेटरी ने रिकॉर्ड किया, जिनका नाम था, प्यार एलाल, वो लिखा हुआ है, तो नहरू जी चहते है कि मैं कॉंग्रेस का एक गुट बनाऊंगा, अंग्रेजो कांदी जी को पूचा कि आप इतने दिर्ज हो गए तो गांदी जी ने कहा कि कि मैंने किसि गलत आदमी के सिर पर हाथ रखा लिए a गलत आग्मी माने पंडि जवारलाल नहरू फिर गांधी जी ने अपने सिक्रेटरी प्यारेलाल को कहा कि ये नहरू और जिन्ना में इतनी घ्रणा क्यों है प्यारेलाल ने का मुझे नहीं मालूम है तो गांधी जी ने का पता करो तो पता कौन कराएगा तो L.A.U. के दिली के ओफिसर को बुलाया जो गांदी जी की प्रार्धना में नेमित रूप से आता था रिपोर्टिंग करने के लिए गांदी जी ने अपने पास बुलाया कि भाई एक रहस से मुझे बता दो क्या कि ये जिन्ना और नहरू एक दूसरे को पसंद नहीं करते फूटी आँग देख नहीं सकते चक्कर क्या है तो L.A.U. के ओफिसर ने का पंदर दिन का समय दे दो मैं आपको बता दूँगा पंदर दिन के बाद वो आया और उसने का कि बापू ओफिशल रिपोर्ट दूँ कि अनोफिशल तो गानवीजी ने कहा दोनों दो तो उन्होंने कहा कि अनोफिशल रिपोर्ट ये है जो मैं लिख के नहीं दूँगा लेकिन आप समझ जाएंगे लिखे दूँगा अप्रत्यक शुरूप से लिखूँगा तो भी आप समझ जाएंगे बात सीधी सी ये है कि ये जिन्ना और महरू एक दूसरे को पसंद इसलिए नहीं करते हैं कि इनके बीच में एडविना है अब आप इसमें से अगर निश्कर्ष निकालना चाहें तो भारत का बटवारा एक इस्त्री के कारण हुआ एक औरत के कारण हुआ और मोथी एडविना नहरू भी उससे लगा हुआ जिन्ना भी लगा हुआ और एडविना इतनी चाला दोनों को हैंडल करती थी दोनों को हैंडल करती और इन दोनों को तैयार किया उसने नहरू को और जिन्ना को दोनों आपको एक घटना सुनाता हुँ जो आर्काइव्स के रिकॉर्ड में धर्च है किसी दिन ये रिकॉर्ड्स कुलेंगे तो देश में विस्फोट होगा तीन जुलाई 1947 को एडविना और उसका पती तथा कतित पती सो काल मांट बेटें क्योंकि मांट बेटें एडविना के साथ कभी बैडरूम में सोया नहीं जितने दिन वो भारत में रहा तो कौन सोता था आप सब जानते हैं मांट बेटें तथा कतित पती एडविना का तीन जुलाई 1947 को अपनी पत्नी को बिलाता है और कहता है कि मैं जा रहा हूं हूं शिंगला क्यों जा रहे हैं अंग्रेजों के यहां से चिठी आ गई है पार्लिमेंट से कि जल्दी से भारत का बटवारा करने के लिए तैयारी करो दोनों देशों को अलग लग करना है चिठी आ गई है मुझे इस पर कुछ काम करना है तो एडविना ने पूछा काम क्या करना है तो उनका मैं जा रहा हूं शिंगला तुम दोनों को लेके मेरे पीछे आओ दोनों वाने नहरू और जिन कि आपको बटवारे के पेपर्स पर हस्ताक्षर करने है नहरू ने कहा कि मैं नहीं कर सकता क्यों नहीं कर सकते तो कॉंग्रेस वर्किंग कमेटी में मुझे पूछना पड़ेगा तो कॉंग्रेस वर्किंग कमेटी में बाद में कहना पहले हस्ताक्षर कर दो तो नहरू ने क करते हैं तो मुझे कुछ फोटोग्रैफ्स भारत की प्रेस में रिलीज करने पढ़ेंगे और वो फोटोग्रैफ्स क्या थे एडविना के साथ शराप पीते हुए एडविना के साथ डांस करते हुए एडविना के साथ पता नहीं क्या क्या करते हो एडविना इतनी चालाक महिला थी कि अंतरंग छड़ों को उसने फोटोग्रेफी से उतरवा के रखा हुआ था कभी भी इस्तेमाल करने के लिए नहरु जी परिशान हो गए कि अगर ये फोटोग्रेफ्स रिलीज हो गए तो क्या होगा इवी डेट वो तैयार हुए और तीन जुलाई को सबेरे ढ़ाई वजे उन्होंने सिगनेचर कर दिये दिल्ली भाग कर आए कॉंग्रेस वर्किंग कमेटी की मीटिंग बुलाई और कहा कि मैंने तो भारत का बटवारा स्विकार कर लिया तो कॉंग्रेस वाले परेशान हो गए कि आपने बिना हम से पूछे तुर्ण का हाँ परिस्तिती कुछ ऐसी थी कि मैंने वो बटवारा स्विकार कर लिया क्या परिस्तिती थी तो सच नहीं बताया बताया कि वो जिन्ना हड़ा हुआ था और भारत के साथ बारगेमिंग करने की कोशिश कर रहा था इतना एरिया मुझे पाकिस्तान में दो दो यह सब बातें बताके वर्किंग कमेटी को कंविंस किया तो वर्किंग कमेटी ने कहा कि गांदी जी को बताया तुरण का गांदी जी को बताने की जरूरत नहीं है क्यों जरूरत नहीं है तो नहरु जी का सेंटेंस सुनिये यह बुढ़ा खूसर इसका दिमाग खराब हो ग लेकिन बात तो पहुंची गई गांधी जी तक गांधी जी ने फिर वर्किंग कमेटी की मीटिंग बुले और इस वर्किंग कमेटी की मीटिंग में आखरी बार उन्होंने कहा कि देखो नहरू ने हस्ताक्षर तो कर दिये हैं लेकिन मैं भारत के नागरिकों की तरफ से इसको माननिता अगर ना दूँ तो अंग्रेजों की सरकार परिशान हो जाएगी। लेकिन तुम सब तय कर लो कि नहरू को रखना है या बाहर करना है। तो वरकिंग कमेटी में फूट पड़ गई। कुछ लोगों ने समर्थन कर दिया, कुछ लोगों ने विरोध कर दिया, सरदार पटेल उस समय खामोश हो गए, मौन हो गए, उन्होंने अपना ओपीनियन नहीं बताया, तो कई लोगों ने उसका अपना अपना अलग अर्थ ल और उसके 10 बारे दिन के अंदर 3 जुलाई से लेके 17 जुलाई 1947 के बीच में इन्होंने बहुत सारे वो काम कर दिये कि बटवारे में कौन सा हिस्सा पाकिस्तान जाएगा, कौन सा भारत रहेगा, आर्मी का बटवारा कैसे होगा, लोगों का बटवारा कैसे होगा, पैसे का कैसे होगा, वो सब फर्मूले तै कर लिये, अंग्रे जोने एक अधिकारी बेज दिया, उस अधिकारी ने बाउंडरी लाइन तै कर लिया, और उसके बाद सब कुछ तै होकर, 14 अगस्त रात 12 बजे उन्होंने भारत को तथाकतित आजाद कर दिया, दो टुकडे करके, भार भारत और पाकिस्तान का बटवारा, कोई बहुत बड़े युद्ध करांती का परिणाम नहीं था, भारत और पाकिस्तान का बटवारा, दो नेताओं के चरित्र से उतर जाने का दुश्परिणाम दा। पतन हो जाए, तो राष्ट का ही बिनाश होता है, ये कहानी है इंदुस्तान के बटवारे के, आप बोलेगे जी क्यों सुनाई, इसलिए सुनाई कि एक तरफ सरदार भगत सिंग जैसे 6,32,000 क्रांतिकारी, जो भारत को आजाद होकर एक नया राष्ट बनाने का सपना देख आप बोलेंगे जी, हमें तो पहली बार ये सब सुनने को मिला है, ये पहली बार आपको सुनने को इसलिए मिला है, कि कोई इसको कहने की हिम्मत नहीं करता है। इस डेश में बहुत सारी इतिहासकार हैं, जो नहरूजी के बारे में सब जानते हैं, लेकिन पब्लिक में जाकर बोलना ताकत नहीं है, नहरूजी एक दिन में 60 सिगरेट पीते थे, चेल स्मोकर थे, एक सिगरेट छूटे तो दूसरी चालू, दूसरी छूटे तो तीसरी जिनना एक दिन में 72 सिगरेट पीता थे, दोनों एक ही प्रेंट की शराब पीते थे, पैरिस में, फ्रांस में एक शराब बनती है, जिसका नाम है कोई है, उस जमाने में उसकी एक बोतल 16,000 रुपई की आती थे, और उस जमाने का एक रुपई आज के 300 रुपई के बराबर तो दोनों की शराब पैरिस से आती थे, कपड़े धुनने के लिए पैरिस जाया करते थे, सिगरेट पीना, शराब पीना और मास का खाना खाना, जिनना सुर का मास खा लेता था, नहरू जी गाय का भी मास खा लेता थे, इसका पता कैसे चला, जैसे ही देश के बटवारे तुरंत बार, कॉंग्रेस के कुछ नेताओं ने, नहरू जी के सामने एक प्रस्ताव लाया कि नहरू जी, आपने लाहोर में एक भाशन दिया था, और बोला था, कि मैं कभी भारत का प्रधान मंत्री बन गया, या मेरे हाथ में देश की बाग डोर आई, तो गाय की हत्या ब तो उसमें पूछा क्यों, क्या तकलीफ है आपको, गोरक्षा का कानून बन जाना चाहिए इस देश में, क्या तकलीफ है आपको, तो नहरू जी ने कहा, मेरे लंच का क्या होगा, और गान, नहरू जी का सेक्रेट्वी, जिसका नाम था जौन मत्हाई, वो लिख कर गया है, कि नहरू जी के लंच में, बीफ चलता था, बीफ का मुतलब होता है गाय कमास, वो खुद गाय कमास खाते थे, और अपने को, कश्मीरी पंडित कहा करते थे, नहरू जी की इन दो छोटी सी दुष चरित्रताओं ने पूरे देश में सत्यानाश कर दिया, क्या सत्यानाश हुआ, अंग्रेजों को पता था, कि ये आदमी ऐसा है, जिसको हम चाहें तो गुमा सकते हैं, क्यों जिसको चरित्र में कमजोरी आ जाती है, जो लंगोट से पक वसूल है, सार्वजनिक सामाजिक काम करने वालों के लिए, जो लंगोट का पक्का नहीं होता है, उसको चाहें वो गुमा सकता है, तो अंग्रेजों को पता चल गया कि ये तो बहुत कच्छे आदमी हैं, तो उन्होंने उस कच्छे आदमी के कच्छे पन का भरपूर फाइ तो चर्चिल ने कहा कि चिंता मत करो, भारत से हम लोटने के बाद भी भारत में वही होगा जो हम चाहेंगे, तो एटली पूछ रहा है कि दिस्तार से जरा बताओ, तो चर्चिल कहता है कि देखो, हम भारत को छोड़ देंगे, लेकिन हमारी भाशा भारत में रहेगी, हम भा भारत को छोड़ देंगे, हमारी संस्थाएं भारत में रहेंगी, हम भारत को छोड़ देंगे, हमारा धर्म भारत में रहेगा, और ऐसा बोलते बोलते कह गया, कि बस इतना ही होगा, कि अभी हम गोरे अंग्रेज भारत में राज कर रहे थे, कल से काले अंग्रेज करेंगे, च भारत की आजादी के बाद हमें भारत चलाना है तो इनी अंग्रेजों की मदद लेनी पड़ेगी जिनोंने अब तक भारत चलाया है। इसलिए मैं संसद में ये एनाउंस करता हूँ कि अंग्रेजों की बनाई गई प्रसाशनिक व्यवस्था जैसी की तैसी ही चलेगी। बने ICS आफिसर, IPS आईरस आफिसर सारे के सारे ओफिसर्स वैसे ही रहेंगे। अंग्रेजों की बनाई गई पुलिस वैसी की वैसी ही रहेगी। और उसी दिन से तैग हो गया कि भारत की आजादी शूनने है। क्योंकि जिस बात के लिए भगत सिंग आजादी चाहते थे वो तो हुआ ने भगत सिंग का सपना क्या था 28 सितंबर 2007 को भारत की सरकार भगत सिंग के डाइरी के बहुत सारे पन्ने पब्लिश करने जा रही है जो आपको पन्ने को मिलेंगे जो अब तक छुपा के रखे गए जान पूज कर छुपा कर रखे गए कुछ ऐसे पन्ने हैं भगत सिंग की डाइरी के जो देश के सामने आने चाहिए थे 50 साल पहले लेकिन नहीं लाए गए क्यों कि उन पन्नों में भगत सिंग ने भविश्य का भारत कैसा होना चाहिए उसका खाका लिखा सी भगत सिंग लिखते हैं कि आज़ादी के बाद भारत में अंग्रेजों के कानून नहीं चलेगे अंग्रेजी पुलिस व्यवस्था नहीं चलेगे अंग्रेजी में आए वेवस्था नहीं चलेगी लेकिन भारत के प्रथम प्रधान मंत्री कह रहे हैं संसद में कि आजादी के बाद हमें अंग्रेजी पुलिस भी चाहिए कानून भी चाहिए अधिकारी भी चाहिए तो अंग्रेजों का बनाया हुआ कानून जिसका नाम है इंडियन सिविल सर्विस एक्ट नहरू जी ने नहीं बदला, इंडियन पुलिस एक्ट नहरू जी नहीं बदला, इंडियन एजुकेशन एक्ट नहरू जी नहीं बदला, लेंड अक्विजिशन एक्ट नहरू जी नही नहीं बदला और 34,735 कानून नहीं बदले जो बदलने चाहिए थे पहले ही दिन 15 अगस्त 1947 वो सब के सब कानून हमारे उपर लदे हुए हैं और आज भी हम उन कानूनों के नीचे गुलाम हैं अंग्रेजों की पुलिस को इंडियन पुलिस एक्ट के आधार पर ये अधिकार कि वो जब चाहे किसी हिंदुस्तानी को मार पीट कर सकते हैं जब चाहे किसी हिंदुस्तानी के घर में घुश सकते हैं निउसन्स खड़ा कर सकते हैं उसके घर के सामन को तितर बितर कर सकते हैं ये अधिकार हर पुलिस ओफीसर को था आजादी मिलने के 60 साल बाद भी ये अ आपको एनकाउंटर में मार दे तो आप उसका कुछ नहीं कर सकते आप जानते हैं बहुत सारे पुलिस ओफीसर इसी ताकत का दुरुपयोग करते हैं पंजाब में, जम्मू काश्मीर में नंदी ग्राम बंगाल में और उस दुरुपयोग का अंतिम दुश्परिनाम होता है कि समाज के अंदर पुलिस के खिलाफ एक बगावत की भावना होती है जो कभी कभी किसी गलत रास्ते पे मुड़ जाती ये कानून बदला नहीं इंडियन एजुकेशन बदला नहीं अंग्रेजी को भगाया नहीं जब अंग्रेज भागे तो अंग्रेजी जानी चाहिए वो भगाया नहीं सब कुछ रख लिया बस अंग्रेज चले जाए बाकी सब भारत में रहे जाए ये आज़ादी का तथ्थ निकला बगत सिंग का सपना था कि अंग्रेज के साथ अंग्रेजियत जाए इस देश में से अंग्रेजों के साथ अंग्रेजियत जाए ये भगत सिंग का सपना था लेकिन आज़ादी के बाद भारत के प्रधान मंत्री पहले पंडित नहीं अंग्रेजों को विधा किया अंग्रेजियत को समाल के रख लिया दुश परिणाम क्या हुआ उसका अंग्रेज जब भारत छोड़ कर गए तो भारत में गाय का कतल करने के लिए तीन सो पचास कतल खाने होते थे अब अंग्रेजों के जाने के साथ साल के बाद इस देश में 36,000 कतल खाने हो गए गाय का कतल करने वाले जब अंग्रेज हिंदुस्टान छोड़ कर गए थे तो एक साल में 30,000 गाय कटती थी अब अंग्रेजों के साथ साल के बाद इस देश में एक दिन में 30,000 गाय कट जाती है ये हमने विकास किया अंग्रेज जब इस देश को छोड़ कर गए थे तो गाय का मास अंग्रेजों की पुलिस खाती थी और अंग्रेजों की सेना खाती थी अंग्रेजों के चले जाने के 60 साल के बाद भारत की गायों का मास दुनिया के तमाम लोग खा रहे हैं यहां से गाय का मास एक्सपोर्ट किया जा रहा है। अंग्रेजों के जमाने में ये जो कानून नहीं बदला सरकार में, अंग्रेजों के जाने के बाद भी नहीं बदला, उसका आज दुश्परिणाम ये है कि गाय के एक-एक साल के बच्छडे, दो-दो साल के बच्छडे राद दिन काटे जाते हैं, ट्रक के ट्रक भरके कतल खानों में बेजे जाते हैं, किसी कतल खाने के सामने आप जाके दस मिनट खड़े नहीं हो सकते हैं। पंजाब से गायों का इतना कतन हुआ है कि देशी गाय ही दिखाई नहीं देती इस पूरे पंजाब में पंजाब के मैं जितने भी गायों में आज तक गया हूँ किसी भी गायों में देशी गाय का धर्शन नहीं मिला हिंदुस्तानी गाय, थर पारकर, साहीवाल, काकरेजी, लाल सिंधी, सफेद सिंधी, गाठी ये सब भारत की गाये हैं, कई दिखने को नहीं मिलती है जो पंजाब में दिखाई देती है, वो सब अमरीकी गाये होलेस्टियन, फ्रीजियन, जिसको अंग्रेजों ने लाकर यहां छोड़ा और हिंदुस्तानी गाये को साफ करा दिया, और ये सिर्फ पंजाब का हाल नहीं है पूरे हिंदुस्तान में यही हो रहा है, देशी गाये का बड़े पहमाने पर कतल अंग्रेजों का तर्क यह था कि गाये का मास खाने में बहुत स्वादिष्ट है, आज हमारे देश में जो काले अंग्रेज चला रहे हैं सरकार को, वो भी यही कहते है कि गाय का मास खाने में बहुत स्वाधिस्ट है इसलिए गाय का कतल बंद नहीं हो सकता चालू रहे अंग्रेजों ने एक कॉन्वेंट स्कूल खोला था कलकता में 3760 में अब हिंदुस्तान में हजारों हजारों कॉन्वेंट स्कूल गली गली में है और मुझे ये कहते हुए बहुत शरम आती है कि हिंदुस्तान में बजरंग वली कॉन्वेंट स्कूल भी है स्वरस्वती माता कॉन्वेंट स्कूल भी है आज तक मेरे समझ में नहीं आया बजरंग वली का कॉन्वेंट से क्या कनेक्शन है और जो कॉन्वेंट चलाने वाले हैं उनको मैं रोज पूछता हूँ कि भाईया ये बजरंग वली कौन से कॉन्वेंट पर पढ़ने गए थे जो तुमने बजरंग वली कॉन्वेंट इसकूल चला दिया तो कहते हैं राजीब भाई कुछ भारत का कुछ अंग्रेजों का ये खिजड़ी है मिक्षया है बजरंग वली भारत के कॉन्वेंट अंग्वेज़ों का उचला रहा है सोचते नहीं समस्ते नहीं विचार करते नहीं कि ये कॉन्वेंट इसकूल हमारे लिए जरूरी है अंग्रेज कॉन्वेंट इस्कूल चलते हैं उसका इतिहास आप जानते हैं यूरोप में पिछले धाई हजार साल से एक परंपरा चल रही है जो खराब और अच्छी है वो आप तै करिये मैं सिर्फ परंपरा बताता हूँ कि 70% समाज के इस्तुरी और पुरुष शादी नहीं करते ये 5000 साल पुरानी परंपरा है यूरोप की शादी नहीं करते लेकिन बिना शादी के साथ में रहते इसको एक नाम दे दिया है लिव इन रिलेशन्शिप पती पत्नी नहीं बनते ओफिशली लेकिन बिना ओफिशली पती पत्नी बने हुए पती पत्नी की तरह से रहते हैं तो बच्चे तो पैदा होते ही हैं अब ऐसे पत्नी जो शादी करते नहीं और बच्चे आ गए वो कहते हैं बाई एक्सिडेंट आ गए हमने तो बच्चे लाने की प्लैनिंग की नहीं थी वो तो एक्सिडेंट से आ गए तो ऐसे बच्चों को सरकार पालती है क्योंकि पती पती नहीं पाल सकते और उन बच्चों को पालने के लिए चर्च को फंड दिया जाता है चर्च उस पैसे से कॉन्वेंट स्कोल चलाता है कॉन्वेंट का अंग्रेजी में मतलब होता है लावारिस बच्चों का स्कूल आप चाहें तो आक्सफोर डिक्षणरी खोले वैबस्ड डिक्षणरी खोले और सी ओएंधी एंटी का मतलब देख लीजे C-O-N-B-E-N-D का मतलब है लावारिस बच्चों का स्कूल जिनके बाप का पता नहीं, जिनकी अम्मा का पता नहीं ऐसे बच्चों का स्कूल आप जानते हैं कॉन्वेंट स्कूल में बच्चे जब पढ़ने जाते हैं तो उनको टीचर नहीं कहना सिखाया जाता वो कहते हैं ये फादर है, ये मदर है, ये ब्रदर है, ये सिस्टर है टीचर नहीं है, फादर है, मदर है, ब्रदर है, सिस्टर है, क्यों? असली नहीं है तो नकली सही काम चलाना पड़ेगा, असली तो है नहीं अब मुझे अपना सिर पीट्टे का मन करता है कि जो Convent School चलाए जाते हैं बिना माबाप के बच्चों के उन Convent School में अच्छे खासे माबाप के बच्चे पढ़ते और वो गर्व से कहते हैं मेरा बेटा सिंजोजफ Convent में पढ़ता है मेरी बेटी सेंट मेरी Convent में पढ़ती है फिर मैं पूचता हूँ लावर इस बच्चों के स्कूल में तो थोड़ी देर के लिए परिशान हो जाते हैं फिर जब मैं उनको डिक्षणरी खोल-खोल के दिखाता हूँ पढ़पढ़ के सुमेता हूँ तो कहते हैं आजी मैं क्या करें अच्छी सिख्षा देनी है तो मजबूर ही का कुछ समझवता करना है मैं उनसे कहता हूँ कि आप क्या समझवता करना है जना सोचो तो सही हमारे भारत की परंपरा है कि कि किसी भी बेटे या बेटी की दो माताएं हो सकती है बाप दो नहीं होते आप जानते हैं भारत की पराउटा भगवान कृष्ण की दो माता हैं एक ने जनम दिया एक ने पाला भगवान राम की तीन माता हैं कहकरी सुमित्रा अतिरिक्त माता मूल माता कौशन लिया आप पुराने जमाने से ढूनना शुरू करो तो हर एक महान व्यक्ति की दो तीन माताइं मिच जाएंगी राना प्रताप की दो माताइं एक पन्ना धाय जिसने दूद पिलाया और एक असली मा जिनों ने जनम दिया शिवाजी की दो माताइं तो भारत में ऐसी परंपरा हजारों साल से है माताइं दो हो सकती है तीन हो सकती है बाप एक ही होता है लेकिन कॉन्वेंट इस्कूल में पढ़ने वाले बच्चों के दो दो बाप होते है एक तो घर में है असली और दूसरे इस्कूल में नकली फादर mother, brother, sister अब आपको बहुत खराब बात कहता हूँ आपके दिल पे चोट पड़े इसलिए कहना चाहता हूँ भारत में एक बहुत खराब शब्द है उसको बाद में बोलूँगा पहले अंग्रेजी में बोलने तो अंग्रेजी में बहुत खराब शब्द है उसका नाम है BASTARD B-A-S-T-A-R-D इस BASTARD शब्द को अगर आप खोल के देखो डिक्षनरी में आक्सफर्ड में या चेमबर्स में या वैब्स्टर में तो इसका अथ्रारत है ऐसा लड़का जिसके दो बाप उसको BASTARD कहते है हमने अपने अच्छे खासे बेटे बेटियों को कॉन्वेंट में भेज-भेज के बास्टर्ड बना गया है और हम मरे गर्व से कह रहा है कि हमारे बेटी हमारा बेटर कॉन्वेंट में पढ़ता है अगर जो भगत सिंग की सची श्रद्धानजली अर्फित करना चाहते हैं तो भगत सिंग जी की जो छपने जा रही है डाइरी 28 सिपनल को छप जाएगी जरूर खरीद के पढ़ना उसमें उनके विचार हैं कि अंगरेजों के जाने के साथ अंगरेजी सिख्षा जानी चाहिए हमें वो नहीं चाहिए इस अंग्रेजी सिख्षा को हमने पकड़ के रख लिया, अपने हिर्दै से चिपका लिया, अंग्रेज चले गए, कॉन्वेंट छून गए, और मुझे दुख है यह कहते हुए, कि कॉन्वेंट स्कूलों में चल रहा सारा का सारा खेल, हम हिंदू, सनातनी और अपने को भारत यह मानने वाले लोगों के डोनेशन से होता है, आप में से कई लोगों को यह गलत फेहनी होगी, कि शायद कॉन्वेंट स्कूल विदेशों से आई हुए फंड से चलते हैं, मुझे भी पहले यह गलत फेहनी थी, मैंने एक बार संसद में मेरे एक मित्र को सवाल दिया लिग कि जरा सरकार को पूछो कि कॉन्वेंट स्कूल का एक साल का कुल खर्चा पूरे भारत का जो है, उसका वो क्या है, क्लेसिफिकेशन क्या है, कितना भारत से आता है, कितना विदेशों से आता है, तो पता चला कि कॉन्वेंट स्कूलों में हर साल 18,000 करोन रुपए खर्च हो इंग्लेंड में इसको बोलने की जरूरत है क्योंकि वहां साल में आठ महीने सूरज ही नहीं निकलता साल में आठ महीने जिस देश में सूरज ना निकले और गल्पी से किसी दिन निकल निकल मौर में यूरोप में होता है रात को बरफ पढ़ती है और एक रात को नहीं दसियों बीसियों रातों को बरफ पढ़ती रहती है जब बरफ परना बंद हो जाती है तब वो चिलाते है गुड नाइट भारत में तो एफ़री नाइट इस गुड नाइट हम फ़स गे गुड आफ्टर न वाजी आफ्टरणून, यूरोप में होता है गोड आफ्टर्नून क्योंकि सूरज तो निकलता नहीं महीनों, कभी अचानक वो तीन बजे के आसपास वो जलख लाता है तो वो चला पे गुड आफ्टर्नून, हमारे हां तो अबरी आफ्टर्नून is गुड आफ्टर्नून, काहिके लिए ये फ़ज़ ए चक्कर में गुड नोन, गुड आफटर नून, गुड मॉर्मिन, गुड नाइट कॉन्वेंट में पढ़ा के अपने बच्चों को हमने आधा अंग्रीज बना दिया कैसे, बच्चे को पॉन्वेंट में पढ़ते हैं, उनके पिता जी का नाम है, राम दयार, माता जी का नाम है, गाइत्री देवी बेटे का नाम हो गया, टिंकू मेरे समझ में नहीं आता कि ये राम दयार और गाइत्री देवी का टिंकू का से आ है तिंकु का अर्थ समस्ते हैं फिर से डिक्ष्णरी खोली ऑक्सफर्ड की वेब्स्टर की तिंकु का अर्थ है आवारा लड़का और आवारा का अर्थ आप समस्ते हैं जो बात की न सुने मा की न सुने घर में ही न रहे वो आवारा लड़का सीधा सादा भूला भाला आपका बेटा आप उसको टिंकू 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 बोल बोल कहीं बनाने वाले हैं आमरा और ये टिंकू अकेला नहीं है इसके साथ बबली भी है बबली दिंपल, ट्विंकल, बबली, डबली, डबलू, बबलू पता है नहीं कहां कहां से विचित्र नाम ये लाला के अपने अपने घड़ में रखना शुरू कर दो हमारा पता है क्या हुआ? पहचान ही खत्म हो गएगी राम दयाल की पहचान है गाहित्री देवी की पहचान है टिंकू की क्या पहचान है राम दयाल गाहित्री देवी की पहचान है बबली डबली की क्या पहचान है बबलू डबलू की क्या पहचान है हम लोग इतने मूर्खता में फज़ गए ये सब मैं अपने जीवन को खसा लिए कैसे विचित्र हम हिंदुस्तानी हो गए हैं हम हिंदुस्तानी ऐसे हो गए हैं कि गाय का टतन हो खून भी नहीं खौलता पानी हो गया कुट्टे पाल-पाल के रोज सवेरे सवेरे सेर करने जाते हैं मैं ने देखा है यह तिंको पिंको बबलु डबलु के जो अम्मी पपपा ही ना मम्मी पपा यह कुट्टों को सवेरे लेके सहर कराने जाते हैं और मैंने कई ऐसी मम्मीयों को देखा है जो अपने घर के बेटे या बेटी को गोद में नहीं उठा सकती उसको आया उठाएगी वो कुत्ता लेके सवेरे सवेरे सहर पर जाएगी कुट्टे का पिल्लू बाहंद के सवेरे जालदी सेर पर अपने घर के पिल्लू को नाश्ता देने के लिए भी फुरसत नहीं है क्योंकि उसको कुट्टा टहलाने के लिए लेके जाने और वो कुट्टा जात का ही ऐसा है जहां टांग भाए वही शूचू करने कोई मैनर्स नहीं कोई सभिता नहीं कोई संस्कृति नहीं उसको परण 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 के लिए और वो कुट्टा मी बड़ा विजित्र है देख यही परण आपकी कार को देखेगा चारो तरफ चक्कर रणाएगा वो कार का परिया सबसे अच्छा दिखाई देगा उसे परण उसको परण और शुट्टे को घर में बानके बाहर बोट पांगे ते नहीं देगा नौ यह हमारा कचला होगे पहिचाना पर हैं पहले हर धर के सामने गाय बंदी चाहिएच अब ढरव में कुट्ता हुआ है विज कांगे विल्कास परण वेज़ा के सामने बाहर है जो आपको भी चिप्ला है को जो आए नहीं वाले को उससे भी जादा चुट पहना था कि यही एक ऐसा जीव है जो आने वाले भविश्यने किसी काम का नहांव हो गाय को लेके नहीं गए घर को लेकर में यह कुट्टे को लेकर गए और ऑपऀका प्रतिकाहते हैं। उस युडिस्वग लेगे अपने साथ उस कुट्टे को हमने तुटे को वापस लाकर दो करने के वहने बाद लिया। अपने अच्छे खासे हिंदुस्तान में जहां संग सीटोशन बलबाईू है टेंपरेशर बराबर का है ना जादा घंडी है ना जादा गरम है उस हिंदुस्तान के छोते छोते बच्चों को गले में एक तरदी बहुत है और हम तो ऐसे महानों के महान हो गए कि भरी जून की गर्मी में थ्रीपीस सूट टांगे घूमते रहते हैं दूले राजा बनके घोड़े पे चाड़के बैठते हैं थ्रीपीस सूट और टाई लगाके मूर्खों के मूर्ख उसी दिन सुपर इडियेट बनके शादी करने का किसी को मैं पूछता हूँ भाईया ये शादी का दिन है इडियेट यो बन रहे हो ये थ्रीपीस सूट और टाई लगाके जून की भहेंकर गर्मी में पैतालीस डिग्री टेंपरेचर में जब पसीना पसीना शरीर हो रहा है टाई सूट लगाके घोड़े पे चाड़के बाटे हो गोड़े पर टाटनी की ये ड्रेस नहीं है तो गेता है राजी भाई आज तो छोड़ दीजे क्यों आज शादी है तो शादी के तिन सुपर इडियट होना है क्या जोकर बनना है क्या और मैं कभी-कभी उनसे कहता हूँ कि भाईया अगर तुम थ्रीपि सूट और टाई लगाते हो तो शादी के समय अपनी पत्नी को मैक्सी पहना हूँ या मिडी में लेके आओ मिडी समझत ए हाफ स्कर्ट यहां तक बुटने के ऊपर तक की स्कर्ट को वहां मिडी कहते है तो मैं कह में तो मिढी में लाओ अपनी पत्मी को मेक्सी में लाओ क्योंकि आप सिवर्ष ni पत्मी को साड़ी में लाएंगे और पति झ्रॉप्य सूट और टाइ पहनगे आएंगे मूर्खों के मुण यही सब कॉर्ण्वेंट की दिशानिया है यह कॉर्ण्वेंट एजुकेशन में हमारे दिमाग में ऐसा वाइरिस भर दिया ना तो हम हिंदुस्तानी रह पाए ना अंग्रेज बन पाए हम खिचुडी हो गए हमारी पहँचान खतम हो गए मैं दुनिया में बहुत घुंटा हूँ और धुनिया के देशों में जब मैं जाता हूँ तो मुझे बड़ा गर्व होता है कि जो देश में मैं गया वहां के लोगों का पहनावाँ देखके मुझे तुरन पता चलता है कि आदमी कहा काली गल्व के किसी भी देश में चले जएंगे। सभाप walks पहचान लें गे। और कही बार तो ऐसा होता है कि पूरे कफडे देखने की ज़रुरत नहीं सिर्क पर जो स्कार्फ बांदा हुए ना उससे मैं धेश बता सकता हूं यह आधिन देश का है, यह हिंदुस्तानी बिचत्र बंदा है, कहीं भी घूमे यूर्वप और अमेरिका में, पहचानी नहीं सकते, कि किस देश का है। सरदारों को छोड़ कर। क्योंकि वो अकेले बचे हुए हैं जिनोंने अपनी पगड़ी नहीं छोड़ी है जिनोंने अपने केश नहीं छोड़े है जिनोंने अपना कड़ा नहीं छोड़ा है जिनोंने अपनी कटार नहीं छोड़ी है मैं दुनिया में जहां भी जाता हूँ सिखों को तुरन पहँचान लेता हूं कि ये पक्का हिंदुस्तानी है बाकी किसी हिंदू को पहँचानना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि थ्रीपी सूट और टाई लगा के वो अंग्रेजों का बाप ने जरा तर जो कोई हमारे पोशाक से हमें नहीं पहचान सके तो ऐसी इज़त और ऐसे सम्मान का क्या करे हमारी भाशा बदल गई हम अब अंग्रेजी में बात करते हैं पढ़े लिखे लोग ज़्यादा अंग्रेजी में बात करते हैं विचित्र विचित्र शब्द बोलते रहते हैं, क्योंति हो राजीव डिक्षित, she is my missus, मैं पूछता हूँ, really, she is your missus, क्योंकि missus का मतलब नहीं माले, missus का मतलब होता है, धरम पत्नी को छोड़ कर कोई भी महिला, मैं आपको सच बता रहा, जोग नहीं है, अंग्रेजों की डिक्षिनरी में, missus का रत होता है, धरम पत्नी को छोड़ कर कोई भी ऐसी महिला, जिसके साथ आप चाहें तो एक रात गुजारें, दो रात गुजारें, माने वैश्या और कॉरल गर्भ, वो missus होती है, हम हमारी my missus, तो मैं पूछता हूँ, really she is your missus, oh my god, और इसका उल्टा है mister, mister माने पती को छोड़ कर कोई भी पुरुश, जिसको आप इस्तेमाल करने के लिए लाए पैसा दे के सभी रविदा करेंगे, वो mister, हम अपने धरम पती को mister बनाते हैं, धरम पत्नी को missus बनाते हैं, बिना सो सुचे, समझे, अंग्रेजों की नकल करके, अपने को अंग्रेजों से बड़ा सिद्ध करने की कोशिश करते हैं, बच्चों को बच्पन से बड़ा करते हैं, उनको कविताएं भी सुनाते हैं, तो अंग्रेजी में, twinkle twinkle little star, how I wonder what you are, उन बच्चों को पूछो भईया, इसक मतलब क्या है, मालूम नहीं, twinkle twinkle little star, how I wonder what you are, मतलब मालूम नहीं है, रटा रटा के, रटा रटा के उसको तोता बना दिया, पोपट, कभी कभी कुछ बच्चे आते हैं, rain rain go away, come again another day, little baby wants to play, फिर मैं उन से पूछता हूं मतलब मालूम है, इसका क्या है, rain rain go away, माले बारिश तुम चली जाओ, कभी भी मताओ, क्योंकि मुझे खेलना है, भगवान ने अगर सुन लिया तो, आप बोल रहे है, rain rain go away, बारिश तुम चली जाओ, चली जाओ, कभी भी मताओ, भगवान ने सुन लिया, बारिश आएगी नहीं, भूखे मर जाएंगे आप सब, ऐसी उल्ट मराठी के कविता मुझे याद आती है, बता देता हूं, ये रहे ये पाउसा, तुला देतो पाईसा, पाईसा जाला मोटा, पाउसा आला मोटा, बारिश तुम जल्दी जल्दी आओ, जल्दी जल्दी आओ, जादा जादा आओ, मैं तुमको पैसा दूँगा, ऐसी कविता ह कहाँ चला गए मुम्मी का मतलब है मरा हुआ और डेड़ी माने मरे हुए जैसा और अब और तरक्सी हो गई है अब बोलते है डेड़ कितना सुन्दर शब्द है मा कितना सुन्दर शब्द है पिता तो मा पिता माता जी पिता जी सब छोड़कर मम्मी डैडी मॉम डैड मम्मा पता नहीं कहा कहा मम्मा बोलने में गर्व है अम्मा बोलने में शर्म है अक्सर मैंने घरों में देखा बच्चों को मम्मा बोले के काओं अम्मा बोलो शर्मा आती है मम्मा का ही कोई मतलब नहीं ना अंग्रेजी में है ना फ्रेंच में है ना जर्मन में है ना इटेलियेट में है दुनिया की किसी भाषा में मम्मा शक्दी नहीं है और हमारे घरों के बच्चे मम्मा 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 और मम्मा भी जवाब देती रहती है हाँ ठीक है ठीक है पेशा बोल मेरा आपको हाथ जोड़ कर विंती है अपनी पहचान को मत दुबो ही है दुनिया में जिनकी पहचान खतम हो जाती है उनका सब कुछ खतम हो जाते हैं दुनिया में हर देश अपनी पहँचान के लिए लगता है चाहे वो छोटा सा एराक हो या इरांग हो या सुदी-अरब हो या फ्रांस हो, या जर्मनी हो या सुईडन हो, या सुईजलेंड हो, या देनमार को हर देश अपनी पहँचान के लिए लड़ रहा है दूसरे किसी भी देश की गुलामी में जाने को तयार नहीं है क्योंकि पहँचान खतम हो जाएगी हम खुशी से अपनी पहँचान रुटवाने पर खतम करवाने पर तुल्ले है मेरी आपको विंती है कि भगत सिंग जी के शहादत दिवश्टी पूर्वसंद्या पर अपने जीवन में एक संकल्प लेंग कि हम अपनी पहँचान बना कर रखेंगे क्योंकि आपकी पहँचान चली गई तो फिर आपकी आने वाली प्यूडी के सामने तो और बड़ा संकट खड़ा हो जाएगा और जिस लोगों के समाज की पहँचान चली जाए राष्ट भी तूट जाएगा राष्ट भी चला जाएगा बचेगा नहीं इसमें कुछ हुए इसलिए इस अंग्रेजियत में से डूबे हुए आप सब लोग थोड़ा बाहर आईए अपने जीवन में छोटे-छोटे से कुछ संकल्प लाईए और इन संकल्पों की मदद से अपनी पहँचान को आगे बढ़ाईए आप मोलेंगे हम भा भारत की पहचान है कुछ वो पहचान कहा है भारतिय भोजन भारतिय भाशा भारतिय भूशा भारतिय भजन भारतिय भेशज ये सब भारत की पहचान है मेरा कहने का मतलब ये है कि जहां भी संबब हो अपनी पहचान मत खोईए भारतिय भोजन के इस तर से शुरू करिए अपनी पहचान वापस लाइए मने भारतिय भोजन ही अपने परिवार में और अपने जीवन में अपनाईए ये जो अंग्रेजियत का भोजन है पीशा, बर्गर, हॉट डॉग, कोल डॉग, चाउमिन्स इसमें कहां थस गए आपनों और आप जानते हैं ये पीशा, बर्गर, हॉट डॉग, कोल डॉग सब बनते हैं गाई के मास से या सुवर के मास से क्योंकि इसको बनाने वाली जो कंपनी है मैक्टोनन और एक है केंट की फ्राइट चिकन ये दोनों कंपनियां ओपन ली बोलती है कि पीशा और बर्गर हम बनाते हैं सुवर के मास से और उनकी जो बनती है ना मैगी और चाउमिन वो बनाते हैं गाय की चर्बी के निकाले हुए रस से अब एक तरफ आप बोलो गव माता की जै और दूसरी तरफ खाओ पीशा बर्गर या हॉट डॉग या दूसरी तरफ खाओ चाउमिन तो गव माता कैसे जै होने वाली है तो अगर गव माता की जै करनी है तो ये पीशा बर्गर, हॉट डॉग, कोल डॉग, अंग्रेजी के भोजन बन कर दीजे तो आप बोलेंगे जी क्या खाए हिंदुस्तानी भोजन खाईए, कोई कमी तो है नहीं अपने पास आप कहेंगे जी हिंदुस्तानी भोजन में फास्ट फूड हिंदुस्तान में सिवई से बड़ा फास्ट फूड क्या हो सकता है तुरन तयार होती है, कम से कम मेगी से तो अच्छी है दूद में सिवई बनाके खिलाईए, खुद खाईए, बच्चों को खिलाईए पराठा है, पूड़ी है, सबजी है, राइता है, अचार है, सबजी है पता नहीं क्या-क्या है हमारे यहाँ अगर बहुत ज़्यादा आपको चाहिए कुछ ऐसी चिक तो दक्षन भारत के वेंजन ले लिजे इडली है, साबर है, रसम है, उत्तपम है, जो 10-15 मिनट में तयार होते हैं भारतिय भोजन मत छोड़े अगर आपने भारतिय भोजन छोड़ा तो क्या होगा अंग्रेजियत का भोजन आपको मुफीद नहीं आएगा क्योंकि अंग्रेजियत का भोजन उनके हिसाब से है जहां ठंड बहुत पढ़ती है माइनस 20 डिग्री सेंटीग्रेट हो जाता है तापमान वो पीजा बर्गर खाएं तो उनको चलेगा आप यहां प्लस 20 डिग्री सेंटीग्रेट वाले पीजा बर्गर खाएंगे तो कॉलेस्ट्रॉल बढ़ेगा हर्ट अटेक आएगा डाइविटीज होगी अर्थुराइटिस होगा वजन बढ़ता ही चला जाएगा थोड़े दिन में आप परिशान हो जाएगे क्या आप क्या करें पंजाब इस बात का ध्यान रखे क्योंकि पंजाब हिंदुस्तान में अकेला पहला प्रदेश है जहां जरूरत से ज़्यादा बजन बढ़ रहा है लोगों का हर दूसरा पंजाबी ओवरवेट है इस समय हर दूसरा पंजाबी ओवरवेट है और ये ओवरवेट होने का सबसे बड़ा कारण है पीशा, बर्गर, हॉट डॉग, कोल डॉग, चाउमी डबल रोटी, पाव रोटी जो आपके भेर में अक्सर नाचते पे काई जाती है ये डबल रोटी, पाव रोटी आप जानते है सबसे ज़्यादा तकलीफ देती है बजन बढ़ाने मने बजन बढ़ाने में सबसे ज़्यादा मदद करती है पाव रोटी और डबल रोटी मत खईए इसको तो भारतिये भोजन करिए बारतिय भाषा मने पंजाबी आपकी मात्र भाषा इसका सद उपयोग करिए ज्यादा है तो हिंदी उपयोग करिए और ज्यादा है तो संस्कृत उपयोग करिए ज्यादा अंग्रेजी में मत फसे और फाल्दू अंग्रेजी तो कभी भी मत बोलिए दूसरों पर रॉब जाड़ दें के लिए अंग्रेजी तो बिलकुल मत बुढ़े क्योंकि ये गुलामों की भाषा है गुलामी गई, साथ साल हो गया अभी क्यों उसको याद दिला रहे हैं बार बार अंग्रेजी बोल बोल के तो आप कहिए जींग्रेजी तो अंटराश्मी बहाषा ये बिलकुल जूट बात है दुनिया में 200 देश हैं, मात्र साथ देशों में अंग्रेजी चलती है 193 देशों में उनकी अपनी बहाषा हैं चलती है फ्रांस में फ्रेंच है, जर्मनी में जर्मन है Sweden में Swedish है, Holland में Dutch है Rus में Russian है, Japan में Japanese है Chin में Chinese है सब देशों की अपनी भाशा है और इन देशों में मैं सब जगे देखके आया उनकी सिक्षा जीवन में छोटे से लेकर उच्चितम सब मात्र भाशा में है आपको मालू में Rus के सभी Medical College Russian में काम करते है रूस के Engineering College में Russian पढ़ाया जाता है फ्रांस के Engineering Colleges में French में पढ़ाया जाता है फ्रांस के Medical College में French में पढ़ाया जाता है वहाँ के जो Management के Institutions हैं वो भी French में पढ़ाते है फ्रांस मुश्किल से 5 करोड़ लोगों का देश है लेकिन कभी भी अपनी भाषा नहीं छोड़ता हम 110 करोड़ वाले अपनी भाषा क्यों छोड़ बैखे खुमारी लाई ये मन में भाषा के पर भाषा मत छोड़िये भाषा मत छोड़िये भोजन मत छोड़िये अपना भजन मत छोड़िये अपना भारतिय भजन, ये rap music, pop music काहा भज गए इसमें, rap dance, pop dance, बुझे तो समझ में नहीं आता, उसमें डानस है कि एक्सरसाइज है, कभी टांग इधर उठा दिया, कभी इधर उठा दिया, कभी हाते से कर दिया, कौन सा डानस उसमें हो रहा है, आपके पास कोई कमी है भारतिय नक् कि परतनाट्यव है, कतकली है, कुछी पुडी है, ODC है, कत्थक है, कुछ कमी तो नहीं है, इतने अच्छे डांस है, और भारतिय डांस की विशेष्टा ही ज़रा समझ लीजे, तो आपको पता चलेगा कि ये कितने वेग्यानिक तरीके से विक्सित किये हुए है, भारतिय ड इंचालन से बॉडी का बैलेंस बनता है, बरतनाट्यम कुछी पुडी, कतकली, और थोड़ा कत्थक में आये, इनकी भाव भंगमाओं को देखें, तो अगर महिलाएं इस दांस को कर रही है, तो जीवन परियंत निरोगी रहने की आश्वस्ती है, गारंटी है, कैसे बरतना में आपको कहता हूँ, वो सभी माताओं के गर्भाशे को सबसे ज़्यादा फ्लक्सिबल बनाता है पद संचालन, और मा का गर्विस्थान सबसे महतुपूर है, क्योंकि उसी में से जीवन आगे बढ़ता है, वो जितना फ्लक्सिबल होगा, मा की आने वाली संथान उतनी अ चितना है, तो अपने डांस मत छोड़िये, अपने भजन मत छोड़िये, अपनी भूशा मत छोड़िये, अपनी भाशा मत छोड़िये, अपना भोजन मत छोड़िये, अपनी आउशदी भी मत छोड़िये, आउशदी से मतलब भारत में हैं, तो भारती आउशदीयों का और फोन वहां दोई मोसम होते हैं ठंड और भेंकर ठंड कर मौझन। अधिक और मैक्सिको की तरव चले जाए ना तो वहां भी दो ही मौसम है बारिश और बहेंकर बारिश ब्राजिल और मैक्सिको में रुकती नहीं चारीव तो अलए तो बारी कंड़ और आधर अफरीकsti कहा कर्भी और भाहिंकर गर्मी किसी भी देश में तीसरा मौसम ही नहीं है ये भारत अकेला देश है जहां छे मौसम है और 16 क्लाइमेटिक जोन्स है दुनिया में बिचित्र है ये देश भारत के बारे में तब मुझे जादा पता चला जब मैंने विदेशों में घूमना शुरू किया भ जाजील और मेक्सिको की बारिश देखनी है तो चेरापुंजी में आजाएए अगर आपको और न्यूजिलेंड का दलदल देखना है तो उडिसा और बंगाल में आजाएए अगर आपको अफरीका का रेगिस्तान देखना है सहरा तो जैसलमेर में आजाएए अगर आपको चिल चिलाती हुई धूप देखनी हैं तो करनाटक में कुरग आजाईए। आपको दुनिया के सबसे अच्छे सुनहरे जंगल देखने हैं तो डेकन के ट्रेप पर आजाईए। सब कुछ इस देश में है। मुझे ये समझ में आया, दुनिया के 16 क्लाइमेटिक जोन्स इस देश में हैं, बाकी सबी देशों में 2 या 3 क्लाइमेटिक जोन्स हैं, इसलिए शायद भगवान को भी भारत में जन्म लेने की इक्षा रहती है। आप बड़े भाकेशाली हैं जो भारत में जन्म मिला है, क्योंकि इस देश में ईश्वर भी जन्म लेने के लिए मनुष्य के रूप में आता है। मौसम बहुत है। जस देश का मौसम विश्ष्ष्च है उस देश के मौसम में होने वाली गयतिविद्हा भी विश्ष्ष्च हैं। समसीतोषण जलवाईव में viral और bacterial infection जयादा नहीं हो सकता. जहां ठंड बहुत है, वहां viral और bacterial infection maximum होगा. यहां ठंड इतनी नहीं हैं, तो viral और bacterial infection सबसे कम होगा. और हमारे यहां तो सूरी का प्रकाष हर समय उपलब्द है. 24 गंटे में 12 गंटे सूरी निकलता इस देश में तो वाइरस और वेक्टिरियाओं को मारने का तो सारा काम ये सूरी करता रहता है तो आप क्यों ये anti-viral injection लगवाते रहते anti-vacterial injection ठुगवाते रहते कभी hepatitis B के नाम पर कभी hepatitis C के नाम पर कभी पोलियों के नाम पर कभी किसी के नाम पर हमारे पास तो सूरे ही सबसे वड़ा रक्षक है हमको तो कोई एंटी विक्टीरियल और एंटी वाइरल वैक्सीन की जरूरती नहीं है भगवान नहीं हमारी सुरक्षा व्यवस्ता करके बेजिए हम अंग्रेजों की नकल करकर के ठुकवा रहें कभी ये वैक्सीन कभी वो वैक्सीन कभी और उसी मैसे दुष्परिणाम आ रहे और वो दुष्परिणाम है कि आपको जिंदगी में जो रोग कभी होने नहीं चाहिए वो 20-25 साल की उमर में शुरू हो रहे अभी 25 साल के लड़के लड़कियों को मैं देखता हूँ कार्डिय करेस्ट हो रहा है, हर्ट टेक हो रहा है, अर्थराइटिस हो रहा है घुट्नों का दर्द हो गया, कमर का दर्द हो गया 20-25 साल में ये रोग कहां से आए क्योंकि आपको जो इंजेक्शन ठोके गए हैं बच्पन से जिनकी आपको जरूरत नहीं है, उनके दुश्पर नहीं तो मेरी आपको विरिंती है कि भारत में रहते हैं तो भारत की जलवायू को ध्यान में रखकर अपनी चिकित्सा विवस्था करिए तो आप भूलेंगे जी भारत की चिकित्सा विवस्था हम तो जानते नहीं है पढ़ लीजे, जानने में आ जाएगी भारत की चिकित्सा विवस्था का नाम है आयरुवेद यूरोप और अमेरिका की चिकित्सा विवस्था का नाम है ऐलो पैथी एलोपैथी कोई महान है और आयरुवेद कोई नीचा है मैं यह नहीं कह रहा हूँ यह आयरुवेद महान है एलोपैथी नीचे है वो नहीं कह रहा हूँ भारत के लिए जो सबसे आवश्यक है वो आयरुवेद है यूरोप के लिए आवश्यक है वो एलोपैथी है उनको उनका मुबारत आप अपना देखिए तो आप बुलेगे जी आईरुवेद का तो अपने को कुछ पता नहीं है पता कर लीजे बहुत आसान है अभी आईरुवेद की बहुत सारी पुस्तकें पंजाबी में छप गई है हिंदी में है, मराठी में है, गुजराती में, तमिल में, तेलगु में संस्कृत में तो थी ही, अब इन भाषाओं में भी आ गई है तो आप बुलेंगे नाम ही नहीं पता, नाम सुन लीजे मैं सुना देता हूँ बहुत अच्छी आयरुवेद की पुस्तक है जो सब घर में रहनी चाहिए उसका नाम है अश्टांग हिर्दयम पंजाबी में हैं, हिंदी में हैं, मराठी में हैं, तेलगु में, तमिल में, कंड़ में 21 भाषाओं में इसका नुबाद हो चुका है ये आर नाम है आर नाम है